दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं hero की splendor plus Sports Edition के बारे में। आज इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि hero की splendor plus Sports Edition सच्ची में इंडिया में आ सकती है या नहीं। अगर आती है तो इसमें क्या-क्या बदलाव होने चाहिए और इतने सारे बदलाव होने के बाद इस बाइक की प्राइस क्या होगी। तो दोस्तों, अगर आपको जानना है hero की splendor plus Sports Edition के बारे में तो ये वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखते रहना। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लें। और हाँ दोस्तों, एक LIKE तो बनता है। सबसे पहले इस बाइक की हेडलाइट की बात कर लेते हैं। इस बाइक की हेडलाइट अगर हैलोजन रहेगी तो भी चलेगी एंड इंडिकेटर बल्ब रहेगा तो वो भी चलेगा, नहीं तो इस बाइक का प्राइस ज़्यादा हो जाएगा दोस्तों। लेकिन इस बाइक का टेल लैम्प का डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज होना चाहिए, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो दोस्तों, ये देखने में काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। अभी हम इस बाइक के सस्पेंशन की बात कर लेते हैं। फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ठीक रहेगा, बट रियर में थोड़ा सा चेंज होना चाहिए। कम से कम five steps adjustable hydraulic shock absorber होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो दोस्तों। होने को तो फ्रंट में यूएसडी सस्पेंशन एंड रियर में मोनो शॉक हो सकता है, लेकिन इससे बाइक का प्राइस कहीं ज़्यादा हो जाएगा दोस्तों। अभी हम इस बाइक के टायर की बात कर लेते हैं। इस बाइक में एमआरएफ का ट्यूबलेस टायर होना चाहिए, जो कि एक रेडियल टायर होना चाहिए दोस्तों। कम से कम फ्रंट में 90 बाई 90 का होना चाहिए एंड रियर में 120 बाई 80 का होना चाहिए, तब जाके ये बाइक देखने में अच्छी लगेगी दोस्तों। इसके व्हील की बात करें तो फ्रंट में एंड रियर में 17 इंच का एलो व्हील मिलना चाहिए, बट इसके व्हील का डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज होना चाहिए, जैसे स्पोर्ट्स बाइक में होता है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो दोस्तों। ये डिज़ाइन देखने में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। अभी इसकी ब्रेक की बात कर लेते हैं। इसमें सिंगल डिस्क रहेगा तो भी चलेगा, बट इसमें एबीएस का ऑप्शन ज़रूर होना चाहिए। इसमें सिंगल चैनल एबीएस ज़रूर रहना चाहिए दोस्तों। और अगर इसके इंजन की बात करें तो इसका इंजन थोड़ा सा बढ़ा देना चाहिए, 100 सीसी की जगह पे 125 सीसी का इंजन देना चाहिए। और इस इंजन में थोड़ी सी पावर और इंक्रीज कर देना चाहिए, जिससे इस बाइक का पिकअप अच्छा हो जाए एंड परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाए दोस्तों। एंड साथ में एयर कूल्ड रहेगा या फिर ऑयल कूल्ड रहेगा तो भी चलेगा दोस्तों, बट इस बाइक में 5 स्पीड गियरबॉक्स होना चाहिए। और अभी हम इस बाइक के ग्राफिक्स की बात कर लेते हैं। इस बाइक में थोड़े बहुत ग्राफिक्स चेंज होना चाहिए, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो। और साथ में इस बाइक का एग्जॉस्ट का डिज़ाइन भी चेंज होना चाहिए, जैसा कि आप देख ही रहे हो दोस्तों। और इस बाइक में किक हट जाएगी, क्योंकि वैसे भी जितनी भी स्पोर्ट्स बाइकें आ रही हैं सब में आजकल किक हटा दी जा रही है। सीट की बात करें तो इस बाइक को स्पोर्टी फील देने के लिए स्प्लिट सीट होनी चाहिए और इस बाइक का राइडिंग पोस्चर भी थोड़ा सा इम्प्रूव करना चाहिए। और साथ में फ्यूल टैंक की बात करें तो वो भी थोड़ा सा इंक्रीज करना चाहिए, कम से कम 15 लीटर का फ्यूल टैंक देना चाहिए। और इस बाइक के हैंडल बार की बात करें तो क्लिप एंड हैंडल बार होना चाहिए। अगर इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो फुली डिजिटल नहीं मिलेगा तो भी चलेगा, But analogue plus digital instrument cluster होना चाहिए और थोड़े बहुत छोटे मोटे फीचर्स भी ऐड कर देने चाहिए, जैसे gear indicator and fuel efficiency, ऐसा कुछ मिलना चाहिए। अगर ऐसी बाइक लॉन्च हो जाती है ये सारे फीचर्स के साथ तो अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिलने वाला है इस बाइक को, क्योंकि इस बाइक का मार्केट में नाम भी बहुत है और इस बाइक पे लोगों को भरोसा भी बहुत है। अभी हम बात कर लेते हैं अगर ये बाइक इतने सारे फीचर्स के साथ में लॉन्च होगी तो इस बाइक की प्राइस क्या होगी। इस बाइक की प्राइस दोस्तों ऑन रोड 1.10 लाख तक पड़ जाएगी। अगर इतने सारे फीचर्स कंपनी ऐड करके दे रही है तो सीधी सी बात है बाइक की प्राइस तो बढ़ेगी ही। बाद में अगर और भी बदलाव होंगे तो इस बाइक की प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है, ये मैं अपने अनुसार से बता रहा हूँ दोस्तों। अभी हम ये बात कर लेते हैं ये बाइक इंडिया में आएगी या नहीं आएगी दोस्तों। मैं पहले ये आपको बता देता हूँ कि ये एक कॉन्सेप्ट है बाइक का जो मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। ऐसा अभी hero कंपनी ने भी डिज़ाइन नहीं किया। ये पिक्चर मैंने एक यूट्यूब चैनल से लिया है, उन्होंने इस बाइक का डिज़ाइन किया है। मैं उनके चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा दोस्तों, आप जाके वो वीडियो देख सकते हो। दोस्तों मुझे ये कॉन्सेप्ट देख के बहुत अच्छा लगा, फिर मुझे लगा कि आप सबको इसके बारे में बताना चाहिए। साथ में अगर कोई hero कंपनी का ग्राफिक्स डिज़ाइनर या फिर इंजीनियर तक ये वीडियो पहुंचे और वो सब भी ये वीडियो देखे, ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट सोचे लाने के लिए, ये सोच के मैंने ये वीडियो बनाया दोस्तों। और मेरी रिक्वेस्ट रहेगी hero से कि ऐसा कुछ आना चाहिए splendor plus का Sports Edition. अगर ये बाइक आती है तो मैं खुद ये बाइक लूँगा दोस्तों। और आप लोग कमेंट करके बताओ कौन कौन ये बाइक लेना चाहेगा दोस्तों। और दोस्तों इसके आने की बात करें तो आज के टाइम में कुछ भी आ सकता है दोस्तों, क्योंकि आजकल hero कंपनी भी स्पोर्ट्स बाइक बनाने में लग चुकी है दोस्तों। शायद ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट हमें फ्यूचर में देखने को मिल जाए। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा होगा तो प्लीज़ LIKE करें एंड SHARE ज़्यादा से ज़्यादा करें, ताकि किसी ना किसी hero कंपनी के ग्राफिक्स डिज़ाइनर या फिर इंजीनियर तक ये वीडियो पहुँच जाए और वो ऐसा कॉन्सेप्ट लाने के लिए सोचे। और हाँ दोस्तों, SUBSCRIBE करना ना भूलें दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।